Tripathi जी, मेरा सवाल आपसे यह है कि क्या ये एक नई स्ट्रैटेजी है या कहीं Rahul Gandhi जी खुद ही अपने थियोरी में कहीं ना कहीं फंसते हुए नजर आ रहे हैं?
नविका जी, मुझे तो बड़ा आश्चर्य हो रहा है। Rahul Gandhi की जी कई तरह की बात करते हैं और हम लोग सोचते हैं कि शायद ये अब आखिरी होगा और उसके बाद वो कुछ और हम लोगों की उम्मीदों को और आगे ले जाते हैं। ये जो भारत माता की बात वो कर रहे हैं और उसके साथ जाति जनगणना को जोड़ रहे हैं, आज देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की आत्मा उनको देखते हुए सचमुच कसमसा रही होगी, पीड़ा में होगी। और पंडित जवाहरलाल नेहरू खुद कहते थे कि मैं देश के हर हिस्से में जाता हूं तो लोगों से पूछता हूं कि भारत माता की जय का नारा लगाते हो, कौन है भारत माता? तो वो बताते थे। कोई किसान कह देता था कि मेरा खेत भारत माता है, तो मैं उनको बताता था कि इस देश में नदी, जंगल, पहाड़, पूरी भूमि, लोग, लोगों का संकल्प, ये सब भारत माता है। यानी वो एक तरह से सबको जोड़कर एक जो चित्र हमारे मन में बसता है। और मैं विष्णु पुराण के उस श्लोक की बात नहीं करता हूं, उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमाद्रेश्चैव दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र संतति। मैं उसकी भी बात नहीं करता हूं जो हर बच्चे को पढ़ते समय जब पहला मैप नक्शा उसे समझाया जाता है तो अखंड भारत का नक्शा समझाया जाता है, फिर पॉलिटिकल मैप समझाया जाता है। लेकिन हमें बताया जाता है कि वो देश जो दुनिया को ज्ञान देता था, वो देश जो वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा पर चलता है, वो देश जिसके लिए शत्रु भी है उसकी भी एक शर्तें हैं, वो देश जहां से लोग निकल कर गए तो पूरी दुनिया को आलोकित किया और जहां लोग आ गए तो चीनी यात्री Hiuen Tsang क्या बताता है भारत के बारे में। यहां दुनिया का हर व्यक्ति आया तो वो कुछ सीख कर गया, और जब अंग्रेजों को राज करना हुआ तो उन्होंने कहा जातियों में बांट दो। महात्मा गांधी क्या कहते थे, और उनको एक वाकया मुझे लगा कि इसका जिक्र करना चाहिए। अंग्रेजों से लड़ते हुए महात्मा गांधी जा रहे थे ट्रेन में, उनको आवाज सुनाई दे गई भारत माता की जय, चेन पुलिंग की उतर गए। जवाहरलाल नेहरू जी की पार्टी, गांधी जी का नाम लेकर चलने वाले, उन्हीं की कृपा पर चलने वाले, Rahul Gandhi कह रहे हैं कि जाति गिन के हम भारत माता को समझेंगे, जानेंगे। शर्मनाक है ये नविका जी। और एक व्यक्ति
तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला, आज बहुत देश कंफ्यूज्ड है। क्या भारत के विभाजन से अभी हम उभरे नहीं हैं? क्या अब हम जातियों में विभाजन करेंगे और भारत माता की जय को भी एक कंडीशनल बना देंगे कि भारत माता की जय तभी होगी जब जाति जनगणना होगी? क्या हम ये कहेंगे कि इतने स्वर्ण जाति वाले अगर उनको ये ये मिल जाए तब भारत माता की जय होती है, इतने पिछड़ों को मिल जाए तब भारत माता की जय होती है? क्या हम सब मिलकर एक भारत माता के पुत्र नहीं है, पुत्रियां नहीं है? क्या हम अब विभाजन करने लगेंगे इस देश के नागरिकों का? क्या सोच है ये?
नमस्कार नाविका जी, आपके शो में शिरकत करने का मौका मिला इसलिए आपका शुक्रगुजार हूँ। भारत माता के बच्चे मणिपुर के वो बच्चे हैं जो डिस्प्लेस है और आज उनमें से कुछ लोगों ने सेल्फ रूल डिक्लेयर किया है। भारत के इतिहास में पहली बार सेल्फ रूल डिक्लेयर किया है। वे आज पीड़ित है। भारत माता के बच्चे वो रेसलर्स है जिनके लिए नाविका जी आपने संघर्ष किया था और आपकी रिपोर्टर को बृजभूषण शरण सिंह नाम के एक दानव ने धक्का मारा। उन महिलाओं ने जब उनके पास गई प्रोटीन पाउडर नहीं किस अभद्र तरह से तरह से उन्होंने उसको उनको छुआ, ये दिल्ली पुलिस रिपोर्ट करती है। आज तक वो व्यक्ति जेल में नहीं है। भारत माता के बच्चे अजय मिश्रा टेनी जिसने किसानों को धमकी दिया, उसके बेटे ने किसानों को रोंड दिया, वो है। अभी मुझे खबर मिली है Times Now के हवाले से, राम रहीम जी को आठवीं बार परोल मिला, इस बार तीस दिन के लिए उसके बर्थडे सेलिब्रेट करने को, जो एक रेपिस्ट कॉन्विक्टेड है, वो रेपिस्ट के ने के जो जो विक्टिम्स थे वो भारत माता के बच्चे थे। और जाति की आप बात करते हो, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। नाविका जी मैं आपको कितनी बार बोला लेकर रहेंगे। और अगर सब भारत माता के बच्चे जो हम हैं नाविका जी, तो क्यों उन बच्चों को उनका अधिकार नहीं मिले? वो संघर्ष के लिए Rahul Gandhi, समाजवादी पार्टी, एमआईएम, जो भी डिफरेंसेस है लड़ेंगे, लड़कर हक लेंगे। किसी को बुरा लगे तो लगने दो, वो भारत के बच्चे उनका हक दिलाकर रहेंगे।
बहुत अच्छी बात कह रहे हैं, जिसकी जिस जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी हिस्सेदारी।